किसी ने क्या खूब कहा है दूसरों को ग्यान देने से जीवन में कभी भी ग्यान कम नहीं होता बलकि उल्टा और बढ़ता है नमस्कार दोस्तों मेरा नाम प्रेम प्रिकास पांडे हैं आज अपने चनल पर एक नई भेतरीन प्रेणादाय कहानी लेकर करके आया हूं दोस्तो आज की कहानी से जानेगे की रावण ने मृत्तु के समय लेश्मण को क्या गोड़ ग्यान दिया था जो आज भी सत्य है और उसका पालन करने पर जीवन सुखमय रहता है तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लिजिए और सुनते हैं आज की कहान जिसका सीर्शक है रावण का ज्यान स्री राम और रावण के बीच हुए अंतिम युद्ध की बाद रावण जब युद्ध भूमी पर मरण सहया पर पड़ा होता है तब भगवान राम लच्मण को समस्त वेदों के ज्याता महापंडित रावण से राजनीती सक्ति और जी तब रावण लच्मण को ज्यान देते हैं कि अच्छे कार्य में कभी बिलंब नहीं करना चाहिए और असुभ कार्य को मोह बस करना ही पड़े तो उसे जितना हो सके उतना टालने का प्रयास करना चाहिए सक्ति और पराक्रम के मद में जितना अंधा नहीं हो जाना चाहिए कि हर सत्रू तुछ और निम्न लगने लगे मुझे प्रम्हा जी से बर मिला था कि बानर और मानों के अलावा कोई मुझे मार नहीं सकता फिर भी मैं उन्हें तुछ और निम्न समझ कर अहम में लिप्त रहा जिस कारण मेरा शमूल बिनाश हुए तीसरी और अंतिन बार रावन ने यह कही कि अपने जीवन के गूढ रहस स्वजन को भी नहीं बताने चाहिए जोकि रिष्टे और नाते बदलते रहते हैं जैसे कि भिभीशन जब लंका में था तब मेरा हितेच्छू था पर स्री राम की सरण में आने के बाद मेरे बिनास का माध्यम बना कहानी का सार यह है कि अपने गूढ रहस से अपने तक रखना चाहिए सुभ कर्म में देरी न करना गलत काम से परहेस करना चाहिए और किसी भी सत्रू को कमजोर न समझना यह अमूल लिपाठ हर एक इनसान को अपने जीवन में उतारना चाहिए तो दोस्तों इस चोटी सी कहानी से हमें जो सीखने को मिला उसे अपने जीवन में अवश पालन करना चाहिए ताकि हमारा जीवन भी सुख में चलता रहे और इसके लिए प्रद्दिन सुबह साड़े पांच बजे एक नई कहानी नई उमंग से करें दिन की सुरुवात तब तक के लिए छोटो से मिले प्यार और बड़ो से मिले आसिरवात और भगवान के सहारे के साथ यही कहूँआ काम तो सभी करते हैं पर काम करो कुछ हैसा के उदाहर बन जाए चोटी सी स्टोरी आपको अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए सेयर कर दीजिए अपने इस कोई तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेजिए और नहीं नहीं भेतरी मोटीवेस्टनल स्टोरी पाने के लिए प्रेस बेल आपकर